का सौंदर्य क्या है? बड़ा अच्छा प्रश्न है। कोयल का शरीर तो सुंदर होता नहीं है। तो इसके लिए चाणक्य कहते हैं कि कोकिला नाम सुरो रूपम स्त्रीणाम रूपम पतिव्रतम विद्यारूपम कुरूपाणाम क्षमारूपम तपस्वीनाम। कोकिला नाम सुरो रूपम स्त्रीणाम रूपम पतिव्रतम विद्यारूपम कुरूपाणाम क्षमारूपम तपस्वीनाम। क्या तात्पर्य है इसका? इसका तात्पर्य है कि कोयल का शरीर सुंदर नहीं होता है, लेकिन कोयल की मधुर वाणी ही उसकी सुंदरता है। कोयल का सौंदर्य उसकी मीठी बोली है। स्त्री शरीर से सुंदर नहीं मानी जाती है। ये तो जो अज्ञानी लोग हैं वो शरीर की सुंदरता देखकर मोहित होते हैं, लेकिन जो ज्ञानी समझदार लोग होते हैं, स्त्री की सुंदरता, स्त्री का सौंदर्य, स्त्री का आभूषण। आभूषण क्या है? सोना चांदी का गहना नहीं, स्त्री का असली आभूषण उसका पतिव्रता धर्म है। पतिव्रता धर्म, जो स्त्री पतिव्रता है, ये पतिव्रता होना यही उसका आभूषण है, यही सुंदरता है। और विद्यारूपम कुरूपाणाम, और जो लोग कुरूप हैं, कुरूप बदरूप, जिनका भोड़ा चेहरा है, विद्या ही उनका सौंदर्य है, विद्या ही उनका आभूषण है, और विद्या से ही उनका सम्मान होगा। चेहरे से नहीं, उनके चरित्र से सम्मान होगा। उनके काला चेहरा है कि गोरा चेहरा, इससे कुछ लेना देना नहीं। उनमें कलाएं हैं, विद्या है, यही उनकी शोभा है और यही उनका आभूषण है। और क्षमा रूपम तपस्वी नाम, कोई तपस्वी है, कोई साधु है, महात्मा है, क्षमा ही उसका आभूषण है, क्षमा ही उसकी शोभा है। क्षमा यानी सहनशीलता, दूसरों को क्षमा कर देता है और खुद के लिए क्षमा मांग भी लेता है। उसके पास ना अहंकार है तो क्षमा मांगने में उसको कोई बाधा ही नहीं, और क्रोध भी नहीं है, सहनशीलता है तो दूसरों को क्षमा करने में भी कोई रुकावट भी नहीं है। इसलिए वही साधु समाज में पूजा जाता है, वही साधु तपस्वी सम्मान आदर पाता है, उसी की सब सेवा करते हैं जिसमें बहुत सहनशीलता होती है, जो क्षमा करता है और क्षमा मांग लेता है, अपना सुधार करता है। और साधु की शोभा, साधु का सौंदर्य, साधु का आभूषण क्षमा गुण है।
इसलिए साधु को बहुत सहनशील होना चाहिए। साधु यदि क्रोध करता है, गुस्सा करता है, या साधु बहुत क्रोधी हो जाता है, या साधु के अंदर बिल्कुल सहनशीलता नहीं है, तो उस साधु का सम्मान खत्म हो जाएगा। वह कहीं भक्तों में जाएंगे या संत समाज में जाएंगे, कहीं उनको बैठने का उनके मन अनुकूल स्थान नहीं मिला या पूजा दक्षिणा कम मिल गई, उसी में रूस गए, रूठ गए, उठ गए, ऐंठ गए, भाग गए, तो वहाँ पर लोग उनसे सब असंतुष्ट हो जाते हैं और बाद को उनकी निंदा भी करते हैं और दोबारा बुलाते भी नहीं। आप अपनी योग्यताओं को बढ़ाइए, बिना कहे तुमको ऊंचा स्थान मिलेगा। आप योग्य तो बनिए। क्या कभी आपने विचार किया है? पत्थर वही है, लेकिन जब भगवान की मूर्ति के रूप में ढल जाता है, पत्थर थोड़े कहता है कि हमको मंदिर में बिठाओ। लोग उसको मंदिर में स्थापित करते हैं और उस पत्थर को भगवान मानते हैं, लेकिन वो पत्थर बहुत छेनी हथौड़ी खा चुका है और मूर्ति के रूप में ढला है और इसलिए उसको मंदिर में बिठाया गया। बाकी कुछ पत्थर ऐसा है जिसमें वो योग्यता ही नहीं थी, तो उसको तोड़ करके तराश करके फरसी में लगाया गया है। कुछ पत्थर ऐसा है जिसमें हल्दी मिर्चा बांटने के लिए उसको सिलवट लोढ़वा बनाया गया है। कुछ पत्थर ऐसा है जो चौखट में लगाया जाता है। कुछ पत्थर ऐसा है जो गाड़ी के पीछे टायर में ओट लगा दिया जाता है। कुछ पत्थर ऐसा है जो नल पर चबूतरी बनाई जाती है, उस पर लोग बर्तन रगड़ते रहते, मांजते रहते हैं। तो आप ऐसी क्वालिटी के पत्थर बनो कि आप मूर्ति के रूप में प्रकट हो सको और तुम्हारी स्थापना मंदिर में होगी, पूजा होगी। इसी ग्रेड के आप आदमी बनो, महान बनो, गुणवान बनो, तो आपकी पूजा होगी, आपका सम्मान होगा। और फालतू जबरदस्ती चाहोगे, जैसे सिलवट लोढ़वा जाकर मंदिर में बैठ जाए तो उसको पुजारी उठाकर बाहर फेंक देगा। <laughs> वो कहेगा ये कहां से आ गया यार, इसको कौन रखा है यार। <laughs> तो उस योग्य बनना पड़ता है <laughs> तभी आपका स्थान वहां रहेगा। ऐसे थोड़े कोई स्थान दे सकता है। आपको गाड़ी चलाना नहीं आता है, कला नहीं है, आप में गाड़ी चलाने की विद्या नहीं है, तो आपको ड्राइवर की सीट पर कौन बैठने देगा? आपको उतार कर लोग पीछे बिठाएंगे कि आप वहां बैठोगे तो गाड़ी कैसे चलेगी। तो इसलिए योग्य बनो तो आपका सब जगह सम्मान होगा। वही बात यहां बताई गई है। कोकिला नाम सरोरूपम स्त्रीणाम रूपम पतिव्रतम विद्यारूपम कुरूपाणाम क्षमारूपम तपस्वीनाम। वो कौन सी परिस्थिति है जिसमें अपने कुल का त्याग करना चाहिए?
और गांव का त्याग करना चाहिए, जनपद का त्याग करना चाहिए और पूरी पृथ्वी का त्याग करना चाहिए। किस कंडीशन में अपने कुल परिवार के हित का त्याग करिए, किस कंडीशन में एक व्यक्ति के हित का त्याग कर दीजिए, किस कंडीशन में आप अपने गांव के हित का त्याग कर दीजिए और किस कंडीशन में आप अपने जिले के हित का त्याग कर दीजिए और किस कंडीशन में पूरी पृथ्वी का त्याग कर दीजिए। कंडीशनल क्वेश्चन आंसर क्या है? त्यजेद एकम कुलम स्यार्थे ग्रामम स्यार्थे कुलम त्यजेत, ग्रामम जनपद स्यार्थे आत्मार्थे पृथ्वीम त्यजेत। बहुत अच्छा बताया। यदि पूरे कुल कुटुंब का कल्याण हो रहा है, हित हो रहा, फायदा हो रहा, तो एक व्यक्ति का हित त्याग कर देना चाहिए, क्योंकि एक व्यक्ति का हित करने से अगर पूरे कुल कुटुंब परिवार का नुकसान हो रहा है, अकल्याण हो रहा है, तो ये गलत डिसीजन है। अगर एक व्यक्ति के हित को छोड़ने से पूरे परिवार का हित हो रहा है तो उस एक व्यक्ति का हित छोड़ दीजिए आप और पूरे परिवार का हित करिए। यदि पूरे ग्राम स्यार्थे कुलम तजेत, यदि पूरे गांव का हित हो रहा है, चार छह हजार की बस्ती का गांव है और आपका कुल परिवार बस पचास लोगों का है, तो उस पचास लोगों का हित, अपने कुल कुटुंब का हित त्याग कर दीजिए और पूरे गांव का हित कीजिए। लेकिन यदि पूरे ग्रामम जनपद से अर्थ है, यदि पूरे जिले का कल्याण हो रहा है तो गांव का हित छोड़ दीजिए। गांव का हित त्याग करने से अगर पूरे जिले का कल्याण हो रहा है लाखों लोगों का, तो छोटे से गांव के स्वार्थ को छोड़िए और उस हित को त्याग करिए, पूरे जिले का हित कर दीजिए और जिले में आपका गांव भी आ जाएगा। और गांव का हित होगा तो आपके कुल कुटुंब का भी हित हो जाएगा, और कुल कुटुंब का हित होगा तो एक आदमी जो बचा है उसका भी हित हो जाएगा। लेकिन बताया गया आत्मार्थे पृथ्वीम तजेत, परंतु आत्मा का यदि कल्याण हो रहा है तो इसके लिए पूरी पृथ्वी को त्याग कर देना चाहिए। त्यजेदेकं कुलस्यार्थे ग्रामं स्यार्थे कुलं त्यजेत, ग्रामं जनपदस्यार्थे आत्मार्थे पृथ्वीं त्यजेत। बहुत गाड़ी चला रहे और सामने एक बकरी आ गई या एक कुत्ता आ गया, और सामने से एक मोटरसाइकिल आ रही है। अब इस बकरी को बचाने के लिए यदि आपने मोटरसाइकिल में टकरा दिया अपनी गाड़ी, तो मोटरसाइकिल पर तीन सवारी बैठी थी, वो मर गई। आपकी गाड़ी में पांच सवारी बैठी थी, ये गाड़ी आपकी पलट गई, एकदम ब्रेक ले लिया तो ये पांच मर गए। तो पांच तीन आठ मरे और एक बकरी बची। अब बकरी वो क्या करेगी? ना तो किसी को हॉस्पिटल पहुंचा सकती है और ना तो बकरी कोई ज़्यादा उत्थान कर सकती है। तो ऐसी स्थिति में बकरी का बचाव त्याग करिए, आप मोटरसाइकिल वालों को बचाइए, आपकी गाड़ी में जो लोग बैठे उनको बचाइए। और बकरी के ठोकर यदि लग जाती है तो लग जाने दो, कोई बात नहीं है, लेकिन ये कीमती लोग हैं। मनुष्य सृष्टि में कुछ रचनाएं करता है, विकास करता है, और मनुष्य अगर बच जाएगा तो कितनी बकरियों को बचा सकेगा, और मनुष्य अगर मर जाएगा तो एक बकरी के बचने से वो बकरी किसी मनुष्य को नहीं बचा।